चमक सूरज में नहीं तेरे किरदार की है, खबर ये आसमां अखबार की है। तू चले तो तेरे संग कारवां चले, तू चले तो तेरे संग कारवां चले, बात गुरूर की नहीं तेरे एतबार की है। हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Operation Vijay में। दोस्तों मैं हूं अखिलेश यादव। आज का जो दोस्तों एनालिसिस है एग्जाम का, मैथ का, जो 27 आठ 2022 में ग्रुप डी में आया हुआ मैथ के सभी शिफ्टों में से ये मैथ का क्वेश्चन है। देखिए ये सब हमने पढ़ा चुके हैं, नहीं देखे हैं तो उसका जाके प्लेलिस्ट में अर्थमेटिक नाम से है, वहाँ से ज़रूर देखिएगा। ये देखिए आपके सामने ये क्वेश्चन आया हुआ है, क्या दिया, 80 डिवाइड बाई अड़तालीस माइनस कोष्टक में छप्पन माइनस साठ माइनस छत्तीस डिवाइड बाई बारह गुणे चार है। ये दिया है आपको simplification हर एक ग्रुप डी का हर एक Shift में एक से दो क्वेश्चन अवश्य दे, दे रहा है। तो इसको जो है एक बार जब भी जाइए तो एक बार देख के जरूर जाइएगा। देखिए आपके सामने यहाँ पे दिया है ना, तो इसको लगाने से एकदम देखिए डायरेक्ट यहीं पर लगाइए। पहले एक बार तो समझ लीजिए, अस्सी डिवाइड बाई अड़तालीस माइनस यहाँ पे देखिए छप्पन माइनस साठ, अब यहीं पे माइनस रुक जाइए। यहाँ पे एक चीज़ आपको एक बताने से पहले एक जान लीजिए, बोर्ड मास का नियम पढ़े होंगे ना कहीं, बोर्ड मास का नियम ये होता है ब्रैकेट दोस्तों, ये होता है ऑफ, ये डी से होता है डिवीज़न, यम से होता है दोस्तों मल्टीप्लिकेशन यानी गुणा, ए से होता है एडिशन यानी जोड़, और यस से होता है सब्सट्रैक्शन यानी घटाना। यानी जिस तरह ये लिखा है ना दोस्तों, इसी तरह जो है simplification हम लोग सॉल्व करते हैं। पहले ब्रैकेट को सॉल्व करते हैं छोटे वाले, फिर जो है ऑफ, ऑफ का अर्थ होता है का लगा, इसका अर्थ होता है दोस्तों गुणा। अगर गुणा भी दिया रहे और ऑफ भी लगा रहे या का लगा रहे तो पहले इसको सॉल्व करेंगे, फिर जाके गुणा को सॉल्व करेंगे। आई बात समझ में? तो देखिए पहले फिर ब्रैकेट के बाद ऑफ को सॉल्व करेंगे, फिर जो है डिविडेंड यानी कि भाग देंगे, फिर उसके बाद मल्टीप्लाई करेंगे यानी गुणा करेंगे, बाद में जो है जोड़ेंगे, फिर घटाएंगे। आई बात समझ में? इन, इन सबसे पहले एक चीज आता है दोस्तों बार। जब भी किसी संख्या के ऊपर जैसे पाँच माइनस चार के ऊपर इस तरह दे दे तो इसको पहले सबसे पहले इसको सॉल्व करेंगे, इन सबसे भी पहले इन सबको सॉल्व करेंगे। समझ में आ गया? ये बेसिक थोड़ा कॉन्सेप्ट था, हमने आपको बता दिया। अब हम लोग क्वेश्चनों पे चलते हैं। देखिए आपका ये जो क्वेश्चन है ना दोस्तों, तो यहाँ पे पहले यहाँ पे देखिए दिख रहा था डिवाइड, तो 36 में 12 से डिवाइड करेंगे, डायरेक्ट कर लीजिए कितनी बार गया, तीन बार गया। और तीन का जो है चार में मल्टीप्लाई करेंगे ना, डिवाइड के बाद अभी हमने कहा कि मल्टीप्लाई करेंगे, तो तीन का बारह तिहाई छत्तीस, तीन बार गया, तीन का चार में मल्टीप्लाई करेंगे आएगा बारह। आई बात समझ में? इतना तो समझ गए। अब देखिए अब यहाँ से 80 डिवाइड बाई अड़तालीस माइनस, अब यहीं पे कर लीजिए छप्पन, कितना है? छप्पन माइनस बा, यहाँ से देखिए साठ में से बारह घटाएँगे आएगा अड़तालीस, इतना आएगा ना। अब देखिए यही से कर लीजिए कितना आ जाएगा, छप्पन में से अड़तालीस घटाएँगे कितना आएगा, दो छः दो आठ आ जाएगा। अब आठ जब आएगा दोस्तों इसके साथ बन जाएगा अड़तालीस माइनस आठ, अड़तालीस में से आठ घटा दीजिए कितना आ गया, चालीस आ गया। अब यहाँ पे देखिए इसके साथ ये डिवाइड में अस्सी, अस्सी लगा हुआ है, ठीक। अब अस्सी में चालीस से डिवाइड करेंगे कितना आ जाएगा, दो आ जाएगा। समझ में आ गया। ये तो हमने थोड़ा सा समझाने के लिए इतना बड़ा सा लिखा है, नहीं तो यहीं पे डायरेक्ट जो है यहाँ पे इसमें इससे डिवाइड करिए आएगा तीन, तीन में इसका मल्टीप्लाई करिए आएगा बारह। अब बारह इसमें से घटा देंगे तो आ जाएगा अड़तालीस, अड़तालीस आएगा ना। अड़तालीस में डायरेक्ट छप्पन घटा दीजिए आएगा आठ, आठ में से छप्पन, अरे अड़तालीस में से आठ घटाइए आएगा चालीस, चालीस से इसमें डिवाइड कर दीजिए डायरेक्ट इसका आंसर आ गया दो। ठीक, जितना हो सके उतना समय बताइए, बचाइए इसमें। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे हम लोग। देखिए दोस्तों आपके सामने ये क्वेश्चन दिया है, यहाँ से हर एक Shift में जो है एक दो क्वेश्चन आ रहा है। देखिए क्या दिया है, दो रेलगाड़ियाँ क्रमशः 40 किलोमीटर और 32 किलोमीटर की चाल से विपरीत दिशा में चल रही हैं। विपरीत दिशा का मतलब हुआ कि जैसे एक यहाँ पे है, मान लीजिए एक जो है दिल्ली है तो दूसरी मान लीजिए बिहार है, तो दिल्ली से भी एक जो है दिल्ली से बिहार की तरफ 40 किलोमीटर प्रति घंटा से चल रही है और दूसरी जो है बिहार से दिल्ली की तरफ जो है 32 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से चल रही है। आई बात समझ में? विपरीत का अर्थ ये हुआ, ठीक, विपरीत दिशा में चल रही है। तेज चलने वाली रेलगाड़ी, तेज ही मतलब ये चले, अगर इसकी चाल जो है इससे अधिक है तो ये तेज चलेगी, ऑब्वियसली बात है। तेज चलने वाली रेलगाड़ी धीमी चलने वाली रेलगाड़ी में बैठे व्यक्ति को 15 सेकेंड में पार कर जाती है। तो तेज चलने वाली रेलगाड़ी की लंबाई कितनी है, यही आपसे पूछा है। तो देखिए एक चीज़ होता है दोस्तों, जब जो है जब दो रेलगाड़ियां विपरीत दिशा में चलती हैं तो दोनों चालों का जो है निकालते हैं क्या, रिलेटिव स्पीड निकालते हैं। जब विपरीत दिशा में चलती हैं तो दोनों चालों को जोड़ देते हैं। जब समान दिशा में चलती है मतलब जिधर ये ब-, ये वाली रेलगाड़ी चल रही है उधर दूसरी भी चल रही है तो दोनों चालों को घटा देते हैं। आई बात समझ में? तो यहाँ पे देखिए आपसे पूछा क्या है, तेज चलने वाली रेलगाड़ी की लंबाई, लंबाई मतलब दूरी पूछा है। तो देखिए दूरी बराबर क्या होता है, चाल गुणे समय। तो चाल दोनों चालों विपरीत दिशा में चल रही है तो दोनों चालों को जोड़ दीजिए, 40 और 32 को जोड़ेंगे कितना आ जाएगा, दो, चार तीन सात बहत्तर आ जाएगा, बहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा। तो ये किलोमीटर प्रति घंटा है दोस्तों, तो इसे मीटर प्रति सेकेंड में बनाने के लिए क्यों बनाएंगे, क्योंकि जो है यहाँ पे दिया है समय जो है सेकेंड में, तो यहाँ पे पाँच बटे अट्ठारह से मल्टीप्लाई कर देंगे। जब भी जो है किलोमीटर प्रति घंटा को मिनट प्रति सेकेंड में बनाते हैं तो पाँच बटे अट्ठारह से मल्टीप्लाई करते हैं। जब मीटर, जब मीटर प्रति सेकेंड को किलोमीटर प्रति घंटा में बदलते हैं तो अट्ठारह बटे पाँच से मल्टीप्लाई करते हैं। ये चीज़ें ये याद रखिएगा, ठीक। तो देखिए दूरी बराबर होता है चाल गुणे समय। समय कितना लग रहा है पार करने में, पंद्रह सेकेंड। तो यहाँ से काट दीजिए और लगा लीजिए, आ गया अट्ठारह कम अठारह, अठारह चौक बहत्तर, पाँच पाँच चौक के बीस और पंद्रह दूना तीस आ जाएगा दोस्तों तीन सौ मीटर, ठीक। यानी तेज चलने वाली रेलगाड़ी की लंबाई कितनी है, 300 मीटर। यहाँ पे आप ये भी पूछ सकते हैं दोस्तों कि आप बताइए सर कि जो है धीमी चलने वाली रेलगाड़ी की लंबाई कितनी होगी। यहाँ पे आप जो है धीमी, जब धीमी और तेज की बात करें तो धीमी चलने वाली रेलगाड़ी की लंबाई आप कभी भी नहीं निकाल सकते, ये चीज़ें याद रखिएगा। यहाँ पे ये भी पूछ सकते हैं कि मास्टर क्यों नहीं निकाल सकते, क्योंकि जो है धीमी चलने वाली रेलगाड़ी पे में धीमी चलने वाली रेलगाड़ी में बैठा हुआ व्यक्ति जो है तेज चलने वाली रेलगाड़ी को देख रहा है। आई बात समझ में? यहाँ पे क्वेश्चन इसीलिए जो है तेज चलने वाली रेलगाड़ी की सिर्फ जो है हमेशा जो है लंबाई निकाल सकते हैं। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे हम लोग। देखिए दोस्तों आपके सामने ये क्वेश्चन दिया है, ये आया है एक समांतर चतुर्भुज की लंबाई, चतुर्भुज की भुजाएं भुजाएं क्रम से कितना दिया है, बारह मीटर व सत्रह मीटर है। यदि विकर्णों में से एक विकर्ण की लंबाई जो है पच्चीस मीटर हो तो चतुर्भुज का क्षेत्रफल, समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल आपसे पूछा है। ग्रुप डी के हर एक शिफ्ट में जो है दोस्तों मेंसुरेशन के खास करके टू डी से यहाँ से आपके जो है एक दो क्वेश्चन आ ही जा रहा है। चाहे त्रिभुज का दे देगा क्षेत्रफल निकालने के लिए, समबाहु त्रिभुज की ऊंचाई पूछ ले रहा है, चाहे आयत का क्षेत्रफल दे दे रहा है, तो यानी कि हर एक शिफ्ट में जो है यहाँ से क्वेश्चन आ रहे हैं, तो एकदम कायदे से पढ़ के जाइएगा। देखिए यहाँ पे दिया एक समांतर चतुर्भुज की भुजाएं जो है बारह और सत्रह दी है। देखिए ये आपके पास एक समांतर चतुर्भुज है, ठीक। अब बा, एक बारह दिया, मान लीजिए ये बारह है, ये सत्रह है, तो इसमें से एक विकर्ण, मान लीजिए ये विकर्ण जो है आपको कितना दिया है, पच्चीस। इसमें ये नहीं कहा कि ये वाला विकर्ण या ये, तो इसमें एक विकर्ण मान लीजिए ये पच्चीस है, ये बारह, ये सत्रह। तो आपसे जो है समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल पूछा है। समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल का सूत्र होता है दोस्तों, क्या होता है, एक बटे दो आधार गुणे ऊंचाई होता है, ये होता है। तो इसमें तो आधार पता चल रहा है, कहीं ऊंचाई पता चल रही है, नहीं पता चल, इसको ऊंचाई मत मान लीजिएगा, ऊंचाई हमेशा जो है सीधी ली जाती है, तो इसमें ये भुजाएं सीधी नहीं होती हैं। आई बात समझ में? तो इसमें ना ऊंचाई दिया है ना ये दिया है, और विकर्णों में एक सूत्र होता है विकर्ण और भुजाओं में संबंध होता है डी वन का स्क्वायर प्लस डी टू का स्क्वायर बराबर होता है टू कोष्टक में A square plus B square, मतलब ए एक भुजा हो गई, बी दूसरी भुजा हो गई। ये विकर्ण और जो है भुजाओं में संबंध होता है। ये सूत्र जो है रट डालिए, लिख डालिए, ये बहुत बार पूछा जाता है। ठीक, अब चलते हैं, देखिए इसमें ना ये सूत्र लग रहा है ना हमने अगला बताया वो, तो कैसे लगेगा। देखिए ये आपको जो है त्रिभुज दिख रहा है दोस्तों, ठीक, ये विषमबाहु त्रिभुज है, मतलब इसमें कोई भी भुजाएं जो है बराबर नहीं, समद्विबाहु त्रिभुज जिसे कहते हैं। तो देखिए क्या करते हैं इसका, जब सभी भुजाएं बराबर नहीं हो त्रिभुज के, तो हमने आपको एक बताया है क्या कि सेमी पैरामीटर निकालते हैं, यस, यस बराबर तीनों भुजाओं को जो, अगर हम इस त्रिभुज का क्षेत्रफल निकाल के दुगुना कर देंगे तो टोटल का क्षेत्रफल पता चल जाएगा, जितना ये है उतना ये भी है। तो इसका क्षेत्रफल निकाल के इसी का दुगुना कर देंगे तो टोटल एरिया का क्षेत्रफल पता चल जाएगा। तो ये निकलेगा कैसे, तो पहले सेमी पैरामीटर निकालते हैं। क्या होता है ये, तीनों भुजाओं को जोड़ लीजिए, बारह प्लस पच्चीस प्लस सत्रह बटे में दो कर लीजिए, तीनों भुजाओं का योग बटे में दो, तो कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा दोस्तों सात पाँच बारह, बारह दो चौदह, चार एक दो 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 चार एक पाँच, चौवन बटे में दो आ गया दोस्तों ये सत्ताईस। ठीक, तो यहाँ से एरिया बराबर होता है क्या, अंडर रूट यस कोष्टक में यस माइनस ए, दूसरे कोष्टक में यस माइनस बी, ती, तीसरे कोष्टक में यस माइनस सी होता है। तो यहाँ से देखिए अंडर रूट क्या यस का मतलब सत्ताईस, सत्ताईस, अब दूसरा हो जाएगा सत्ताईस, यहीं से डायरेक्ट मल्टीप्लाई कर दीजिए। क्या सत्ताईस में से पहली भुजा घटाएँगे यानी कि बारह, सत्ताईस में से बारह घटाएँगे, बारह दूना चौबीस, कितना आ जाएगा, सत्ताईस में से बारह घटा लीजिए, पाँच आ गया और एक पंद्रह आ गया, यानी कि सत्ताईस में से बारह घटाएँगे पंद्रह, फिर सत्ताईस में से सत्रह घटाएँगे गुणे दस आएगा, फिर सत्ताईस में से पच्चीस घटाएँगे तीसरी भुजा तो आएगा दो। अब इसको तोड़ लीजिए, आ जाएगा आपका, देखिए तीन गुणे तीन गुणे तीन, सत्ताईस को तीन तरीका नौ तरीका सत्ताईस लिख सकते हैं, पाँच को क्या लिख सकते हैं, पाँच गुणे तीन लिख सकते हैं, या तीन गुणे पाँच करिए, एक साथ करिए तब सही रहेगा। और, और इसको क्या लिख सकते हैं, पाँच गुणे दो लिख सकते हैं, और इसको लिख सकते हैं दो। यहाँ से पेयर बना लीजिए, दो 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 दो, निकल गया, कितना आ गया, तीन गुणे तीन गुणे पाँच गुणे दो, पाँच दूना दस, तीन तरीका नौ, नौ दहा में नब्बे आ गया, यानी इसका क्षेत्रफल नब्बे सेंटीमीटर स्क्वायर, तो अरे नब्बे मीटर स्क्वायर, तो टोटल का कितना होगा, नब्बे गुणे में दो कर लीजिए, इसी का दुगना कर लीजिए, इस क्षेत्रफल का आ जाएगा 180 मीटर स्क्वायर। समझ में आ गया? तो जब आपको सूत्र पे नहीं दे तो ये अगर आपको त्रिभुज के टू डी के, खास करके टू डी के पूरे सूत्र रटे रहिएगा तो हर एक एग्जाम, हर एक आपके क्वेश्चन में लग जाएंगे। ठीक, चलते हैं अगले क्वेश्चन पे हम लोग। दोस्तों आपके सामने ये क्वेश्चन खा, यहाँ से तो time and distance, time and work हर एक एग्जाम में आ रहे, ग्रुप डी में तो हर एक Shift में आ रहे हैं। देखिए क्या दिया है आपके सामने, एक छात्रावास में साठ पुरुषों के लिए पैंतीस दिन रुकने की व्यवस्था थी। दस दिन बाद, दस दिन बाद छात्रावास में पंद्रह पुरुष और आ जाते हैं। उसी द, उसी दर पर उपभोग करने के बाद शेष व्यवस्था कितने दिन तक रही। कह रहा है कि एक छात्रावास में साठ पुरुषों के लिए पैंतीस दिन रुकने की व्यवस्था थी, यानी भोजन सामग्री थी, लेकिन दस दिन बाद जो है पंद्रह पुरुष और आ जाते हैं। तो कह रहा है कि बताइए कि जो है कितना दिन तक चलेगा, वही आपसे पूछा है। तो एक चीज़ बताइए, यहाँ पे आपने देखा है ना एम वन डी वन बराबर एम टू डी टू, ये चीज़ तो आपने जाना है, ये पढ़े होंगे ना कहीं। तो देखिए अगर दोस्तों साठ पुरुषों के लिए पैंतीस दिन तक रुकने की व्यवस्था थी, अगर दस दिन बाद, समझिएगा मेरी बात को, अगर दस दिन बाद पंद्रह पुरुष नहीं आए होते तो शेष दिन दो, शेष दिन जो बचा था खाना वो टोटल जो है साठ पुरुष खाते हैं। आई बात समझ में? तो शेष दिन कितना बचा है, दस दिन बाद, दस दिन बीत गया तो शेष दिन कितना बचा, टोटल दिन पैंतीस था तो पच्चीस दिन बचा। अगर दस, दस दिन बाद पंद्रह पुरुष नहीं आए होते तो यही पच्चीस दिन दोस्तों साठ पुरुष जो है खाना खाते रहते, व्यवस्था था। लेकिन कितने पुरुष आ गए, पंद्रह पुरुष और आ गए, तो कितना पुरुष हो गए, टोटल पचहत्तर पुरुष हो गए। तो ये पूछ रहा है कितने दिन तक व्यवस्था चलेगी, मान लीजिए डी टू दिन तक चलेगी। आई बात समझ में? कितना आसान है, पच्चीस टाइम पचहत्तर, ये कट गया बीस बार में, तो डी टू यानी कि कितने दिन तक, बीस दिन तक। कितना आसान था, बस ये समझिएगा कि कैसे क्या करना है। अगर यहीं पे समझिएगा कि दस दिन बाद अगर पुरुष नहीं आए होते पंद्रह, तो शेष यानी पच्चीस दिन तक, ये पच्चीस दिन तक साठ पुरुष खाते हैं, लेकिन पंद्रह पुरुष और आ गए, यानी साठ पुरुष पहले थे, पंद्रह और आ गए तो पचहत्तर हो गए। पचहत्तर पुरुषों के लिए डी टू दिन तक चलेगा खाना, यानी वही निकालना था, यहाँ आ गया। देखिए ये खास करके ये ज़्यादा पूछ रहा है क्वेश्चन दोस्तों, A square plus A one by A square बराबर सात है, तो A cube plus one by A cube बराबर आपसे पूछा है। ठीक, तो देखिए अगर इस तरफ बीजगणित का क्वेश्चन बहुत ज़्यादा ये, ये क्वेश्चन पूछ रहा है इस तरह से, तो देखिए इसको क्या करना है, अगर दिया रहे ना A square, by the way ये क्वेश्चन आया हुआ है ग्रुप डी में, इतना बराबर सात है तो दोनों पक्षों में दो जोड़ने पर, तो यहाँ पे देखिए A square plus one by A square plus two बराबर, इधर भी दो जोड़ेंगे तो ये नौ हो जाएगा। अब आपको ये चीज़ें पता है ये किसका है, A plus one by A का होल स्क्वायर बन रहा है। कहेंगे मास्टर ये कैसे बन रहा है, अगर इसको तोड़ेंगे दोस्तों तो ये आ जाएगा आपका A square plus one by A square plus two into A into A by A होगा, तो ए से ए कट जाएगा तो सिर्फ टू बचेगा, तो इससे मतलब नहीं, तो ये इसका फॉर्म है। आई बात समझ में, इसको तोड़ के करेंगे तो इतना आएगा बराबर ये नौ के। तो यहाँ से A plus one by A बराबर कितना है, ए, ये स्क्वायर इधर जाएगा तो अंडर रूट हो जाएगा, यानी तीन आ गया। ए बराबर A plus one by A बराबर इतना, तो A cube plus one by A cube पूछा है, तो सिंपल सा करिए दोस्तों, इसका क्यूब कर लीजिए कितना है, जब इसका क्यूब किए तो इसका भी क्यूब कर लीजिए, कितना आ गया सत्ताईस आ गया। अब इसी का जो है दोस्तों दो बार मल्टीप्लाई कर लीजिए, तीन तरीका नौ, नौ घटा ले जाएंगे आ जाएगा अट्ठारह। आई बात समझ में? तो यहाँ से आप डायरेक्ट जो है ऐसे क्वेश्चनों को लगा सकते हैं, ये बहुत ज़्यादा पूछा जा रहा है। ठीक, तो I hope कि ये वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी होगी दोस्तों। अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा लीजिए कि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। कोई भी डाउट हो, अगर आपने दे के आ गया है paper तो कमेंट में ज़रूर बताइए कौन कौन क्वेश्चन कैसे है पूछ रहा है। ठीक, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों, जय हिंद।